हेलो दोस्तों वेलकम टू न्यू ब्लोग तो कैसे आप सब जूर कोमेंट बॉक्स में लिखें तो आज मैं जा रहा हूं जुगिंदनागर मासर जी के घर जहां पर में रहता हूं और पापा जी अभी है घर में तो और आपको बादियों का नजारा बताते हैं यहां से बहुत बहुत दिनों के बाद जोईन हो रहा हूं मैं आपसे मातारानी का मंदर और देखें बादियों का नंजारा मुझे ही यहां से ब्रोड तक पैदली जाना पड़ेगा क्योंकि यहां पर कोई भी बस्त आती नहीं है तो पहले ब्रोड पोइंच लेते हैं आपको ब्रोड वैली का नंजारा बता लेते हैं और फिर चलते हैं जुगिंदनागर की और बढ़िया सफर में और आपको बाद देखे कितना सुंदर जन्मा पोगिंद के साथ рओस तो दोस्तो एल जो सडकमार गहना वो जाता है भ्रोड मियूट की और देखे childcare जाता है वड़ा ग्रांग की ऑर देखिया किना प्रोड अरगर की पॉपाइंट से लनाव Hindi को आ पाले मंगरनाफ है जीरो पोइंट और इ कुछ देर के सफर के बाद मैं पहुंच चुका हूं मुल्थान में आपको मेरे पिछ मुल्थान मार्कर दिखाई दे रही होगी आपको बताता हूं इस बक्त हम बिल्कुल न्यू पुल के उपर और देखे उन नदी का नजारा यहां से और पीछे मुल्थान मार्केट और सामने ब्रोट मार्केट तो चलते हैं और सामने स्थे आपको आज नजारा विताते हैं यह मंदिर माद दुर्गा का और सफर के बाद मैं पहुंच चुका हूं बुर्ट बैली मैं तो देखे मेरे पिछे आपको दिखाई देरे रहे होगी बृट बैली चलिए आपको गुमाते हैं, बृट बैली आज और उसके बाद बस लेते हैं और चलते हैं जुहिंदनागर की और आजाना है मासर जी के घर हरावाग में तो पहले आपको यहां पर बता लेते हैं यहां पर है देपशोकोट जी का मंदिर और देखिए आपको पूरा का पूरा बजार और पूरा का पूरा पहाड इसमें दिखाई दे रहा हैं देखिए बहुती सुन्दर वो यहां पर आगे हैं उनसे मिला थे हैं आपको अभी अब हम चले नानु जी के घर चलते हैं वहां पर थोड़ी दे रुखते हैं और बस लेते हैं फिर चलते हैं अरवाक की और अभी मैं पहुंचुका हूँ मानु जी के घर में अभी थोड़ी देर यहां पर रैश करते हैं और उसके बाद चलते हैं जुगिंदनगर की और और आप से थोड़ी देर के बाद जोईन होते हैं तो बस आ गई है अभी चलते हैं हरवाक की और चलिए और ब्रोट बैली का व्यू देख लो यार कितमा सुंदर है अभी हम बसना हूं मैं तो मैं पहुंच चुका हूं मासर जी के घर में अभी मैं खाना खना खाकर पूरी तरह फ्री हो गया हूं और इस ब्लोग को तो यहीं पर एंड और मिलते हैं कर निव लोग के साथ ओके बाई गुनाइट टेक केर बाई बाई